और सटीक जानकारी के लिए Arush Fundamentals में आप सभी का स्वागत है। हाँ, आज मैं बताऊंगा बिजली चोरी क्या है। ये वीडियो बनाने का दो मकसद है। पहला तो अगर आप बिजली चोरी कर रहे हैं तो करना बंद कर दीजिए, क्योंकि जो मैं मेथड जो मैं बताऊंगा वो सब बिजली चोरी के श्रेणी में आता है, तो जाने अनजाने में भी अगर आप कर रहे हैं तो वो बंद कर दीजिए। दूसरा, जो पूरे देश में बहुत जगह से ये शिकायत आती है, जो कि कोई ठग लिया बिजली चोरी के नाम पे, डरा दिया, धमका दिया और उसके बाद ठग लिया किसी भी भोले भाले आदमी को। तो इस वीडियो को बनाने का ये भी मकसद है, जो बिजली चोरी के श्रेणी में क्या-क्या आता है वो मैं आपको बता दूंगा, जो कोई आपको ठग ना पाए, कोई आपको झूठ बोल के बरगला ना पाए, आपसे पैसे ठग ना पाए। तो बिजली चोरी क्या है? तो अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी वही कहते हैं। आप इंग्लिश में मत जाइए, मैं बताऊंगा इन हिंदी में सब कुछ बताऊंगा। मुझे इंग्लिश लिखना आसान होता है इसलिए मैं इंग्लिश में लिख देता हूँ। तो सेक्शन 135 में जो इंस्पेक्शन होता है उसमें ElectricityTheft आता है, बिजली चोरी आती है। देखिए, कोई भी आपके यहाँ जो इंस्पेक्शन करेगा, जो इलेक्ट्रिसिटी कंपनी वाले हैं या जो लाइसेंसी हैं उसके अधिकृत प्रतिनिधि आएंगे, तो आप उसे मांग सकते हैं जो वो आपको आ, अपना आइडेंटिटी दिखाए। तो इस पे तो मैं डिटेल में एक बार बता भी दूंगा कैसे लोग इंस्पेक्शन करते हैं, लेकिन अभी मैं बताता हूँ बिजली चोरी क्या है। तो 126 जो होता है उसमें जो इंस्पेक्शन होता है तो बिजली चोरी नहीं होती है, वो जनरल इंस्पेक्शन है, कोई और इरेगुलरिटी मिलने पे। और जो बिजली चोरी होती है वो सेक्शन 135 में होता है, तो इसीलिए 135 में क्या क्या आता है मैं बता दूंगा। इसके अलावा कुछ भी अगर आप कर रहे हैं तो बिजली चोरी नहीं है। तो सबसे पहला देखिए क्या आ रहा है। सबसे पहला ये आ रहा है, जो इसमें ये कह रहा है, जो कोई भी ओवरहेड, ओवरहेड, ओवरहेड मतलब हुआ जो पोल पे जो लाइन होती है, अंडरग्राउंड केबल, केबल से भी मेट्रो शहर सब में सप्लाई होती है, या अंडर वाटर लाइन भी अगर कहीं हो रही है, जो इंडिया में बहुत कम है, नहीं के बराबर है, तो उससे अगर आप बिना मीटर के मतलब सीधे टैप कर लिए, जिसको बोलते हैं आप कटिया फंसा लेना, और उस तरह से आप अगर कनेक्शन ले रहे हैं डायरेक्ट बिना लाइसेंसी के और मतलब परमिशन से, आ, तो वो बिजली चोरी है। इसका सिंपल ये मतलब हुआ। मान लीजिए ये किसी का घर है, चलिए उनका मैंने घर बना दिया, मुझे तो ठीक से बनाने भी नहीं आती है, और यहाँ मान लीजिए एक पोल है, उस पर ये लाइन जा रही है, मान लीजिए यहाँ चैनल लगा हुआ है, तीन फेज लाइन या तीन फेज फोर वायर लाइन जा रही है। तो कोई भी आदमी अगर इससे एक टोका फंसा लिया, जिसको कटिया फंसाना बोलते हैं, टोका फंसा के अपने घर में कनेक्शन ले लिया, तो ये बिजली चोरी के श्रेणी में आता है। तो टोका फंसा के कनेक्शन नहीं लेना है, तो पहला ये हो गया बिजली चोरी में, वही कहता है। अब अंडरग्राउंड लाइन गया है, ज़मीन के अंदर से गया है, तो वही ज़मीन को मतलब खोद के और इसी से टैपिंग करके ले लिया एलटी लाइन से, वो भी बिजली चोरी है। उसी तरह अंडर वाटर लाइन से। तो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट में पहला यही दिया हुआ है, जो बिजली चोरी का पहला प्रकार यही है। अब चलिए दूसरा में हम लोग आते हैं, ये भी 135 में है ऑफ कोर्स। दूसरा ये है जो अगर आप एक मीटर, मान लीजिए आपके घर में बिजली कनेक्शन है, आपके घर में बिजली कनेक्शन है और यहाँ एक मान लीजिए मीटर लगा हुआ है इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट का मीटर, तो उस मीटर को अगर आप टेम्पर कर रहे हैं, टेम्पर करना हुआ मतलब उस मीटर को ख़राब करना, जानबूझ के ख़राब करना जो रीडिंग प्रभावित हो, टेम्पर अगर कर रहे हैं, उसी तरह बड़ा बड़ा कनेक्शन अगर है उसमें रिवर्सिंग ट्रांसफार्मर लगा रहे हैं, या मान लीजिए दो मीटर आपने ले लिया, मान लीजिए दो तरफ मीटर आपने ले लिया और बोला जो नहीं ये फर्स्ट फ्लोर किसी और का है, मेरे भाई का है, ये मेरा है, लेकिन आप ये दोनों का अगर कनेक्शन एक में ले रहे हैं, लूप कनेक्शन अगर आप कर दे रहे हैं, तो ये भी बिजली चोरी में आता है। चाहे लूप कनेक्शन आप मीटर के थ्रू करिए या डायरेक्ट ट्रांसफार्मर के थ्रू करिए, वो भी बिजली चोरी में आता है। तो दूसरा ये है, तो मतलब मीटर से अगर आप छेड़छाड़ कर रहे हैं, टेम्पर कर रहे हैं, मैग्नेट वगैरह सब लगा के कर रहे हैं, तो वो भी आपका बिजली चोरी है। अब अगला देखिए, तीसरा क्या है। तीसरा है अगर आप जो भी आपके घर में लगा हुआ है मीटरिंग का, मीटरिंग का क्या लगा हुआ है, मीटर ही लगा हुआ है, तो कह रहे हैं जो कि अगर इलेक्ट्रिक मीटर को कोई डिस्ट्रॉय करता है, डैमेज करता है, मतलब उसको ख़राब करता है, डैमेज करना समझ ही रहे हैं आप, और उसके बाद कोई भी एपरेटस, वायर, कुछ भी आप ऐसा अगर लगा रहे हैं जिससे कि वो ख़राब हो रहा है या वो एक्यूरेट मीटरिंग को डिस्टर्ब कर रहा है, उसमें इंटरफेरेंस कर रहा है, तो ये भी बिजली चोरी है। जैसे मैंने अभी बताया, मान लीजिए ये मीटर है, ठीक है, इस मीटर में अगर आप कोई और सब तार वगैरह सब लगा दिए, इसको bypass वगैरह सब जो हम लोग एक मैंने बताया भी था, bypass पे वीडियो भी बनाया था, तो कोई अगर तार वगैरह लगा के bypass कर रहे हैं तो वहाँ एक्चुअल मीटरिंग तो नहीं होगा। मैग्नेट अगर मान लीजिए कोई यहाँ लगा दिया, एक्चुअल मीटरिंग तो नहीं होगा, तो वो जो कर रहा है वो भी बिजली चोरी है। तीसरा आप समझ गए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो मीटर के रीडिंग को प्रभावित करने वाला कोई भी चीज़ अगर आप लगा रहे हैं तो वो मीटर है। वायर सब जो है मीटर में जो आया हुआ है उसको अगर आप गड़बड़ कर रहे हैं तो वो भी दिक्कत है। यहाँ मैं एक चीज़ और बता दूं, जो मान लीजिए ये पोल से अगर लाइन मीटर तक आई है तो इस बीच में कोई कट नहीं होना चाहिए। हाँ, आउटपुट में जो है आप इसको कट वगैरह करके अपना किटकैट सब में जहाँ भी जो लगाना है लगा सकते हैं, लेकिन मान लीजिए सिंगल फेज है और ये मान लीजिए फेज और ये न्यूट्रल आया है तो ये दोनों मीटर में जाएगा, इसमें कोई कट नहीं होना चाहिए। फिर न्यूट्रल जो निकल रहा है यहाँ आप कोई भी स्विच वगैरह सब जो भी लगाना है आप लगा सकते हैं। तो तीसरा और महत्वपूर्ण ये था।
चौथा देखिए, use usage electricity through tampered meter, मतलब वही उसी को बस ऐसे बता दिया है, जो जानबूझ के टेम्पर कर रहा है, टेम्पर्ड मीटर के थ्रू अगर उपयोग कर रहा है तो वो हो गया। पांचवा इसमें है usage electricity for purpose other than which usage of electricity were authorise, मतलब इसका ये मतलब हुआ जिसके लिए आपको दिया गया है कनेक्शन और वो यूज नहीं करके कुछ और चीज़ में यूज कर रहे हैं तो वो भी अनऑथराइज यूज ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ही कहलाता है। तो अनऑथराइज अगर मीटर से है तो वो तो बिजली चोरी नहीं होगा, वो 126 में बुक होगा, लेकिन जिस पर्पस के लिए आप लिए हैं वही पर्पस के लिए आपको नॉर्मली यूज करना चाहिए। तो ये ये पॉइंट पूरी तरह से बिजली चोरी नहीं है, हालांकि इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 में 135 में ये पॉइंट लिखा हुआ है, लेकिन अगर आप मीटर से यूज कर रहे हैं तो इसमें आप बिजली चोरी में डायरेक्टली बुक नहीं होंगे, आप पे प्राथमिकी दर्ज नहीं होगी। 126 देखिए 126 में भी इंस्पेक्शन होगा, 135 में भी इंस्पेक्शन होगा, ठीक है, लेकिन 126 में प्राथमिकी दर्ज नहीं होगी, 135 में प्राथमिकी दर्ज होगी। दोनों में क्या अंतर है इस पर मैं डिटेल में कभी बना दूंगा वीडियो। अब टेम्पर्ड मीटर में क्या होना चाहिए, 126 होना चाहिए, 135 होना। टेम्पर्ड मीटर मतलब क्या हुआ, जब मीटर खराब ऐसे खराब किया गया है जिससे कि उसका रीडिंग प्रभावित हो रहा है। लेकिन अब बात यह है जो क्या कंज्यूमर ने ख़राब किया है, अगर कंज्यूमर ने नहीं ख़राब किया है तो आप उस पर 135 नहीं कर सकते हैं, वही इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है। ये आप मान लीजिए सप्लाई कोड भी देखिएगा, उसमें स्पष्ट ये लिखा हुआ है, इसमें स्पष्ट लिखा हुआ है जो टेम्पर्ड मीटर के थ्रू अगर यूज कर रहा है तो इसमें कहता है अगर इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस है, इंक्रिमिनेटिंग एविडेंस मतलब हुआ जो ये प्रॉपर सबूत है जो हाँ वो टेम्पर्ड मीटर कंज्यूमर ने ही किया है, समझ गए, तभी 135 में बुक होगा, नहीं तो 126 में बुक होगा। और 126 में बुक होगा तो प्राथमिकी दर्ज नहीं होगी, जो भी डिस्कॉम का लॉसेस है उस लॉस का आपको फाइन बना के दे दिया जाएगा। तो अगर मीटर टेम्पर्ड है तो इसमें जैसे टेम्पर्ड कैसे हुआ, जैसे मान लीजिए सील वगैरह सब तोड़ा हुआ है, या मान लीजिए फूट गया, टूट गया, जल गया एकाएक, मान लीजिए टर्मिनल जल गया, तो वो सब भी मीटर ऐसा लगता है वो टेम्पर्ड हो गया। लेकिन अगर कंज्यूमर नहीं टेम्पर किया है तो उसको डरने की बात नहीं है, उस पर नहीं होगा। 135 तभी ही उस पर लगेगा जबकि पूरा सबूत है जो हाँ कंज्यूमर ने ही डिसऑनेस्टली चोरी के लिए ऐसा किया है, तब हो सकता है। अब मान लीजिए कोई भी मीटर है, उस मीटर का यहाँ टर्मिनल सेल टूट गया है, तो टर्मिनल सेल टूट गया है तो इसी पे आप बिजली चोरी का मुकदमा नहीं कर सकते किसी पे। हाँ, अगर आपको ये मिले जो हाँ टर्मिनल से टूटा हुआ है, फिर इधर से टर्मिनल को ऐसे bypass कर दिया है, तब आप उस पर चोरी का मुकदमा कर सकते हैं।
तो यही था bijli chori से संबंधित। मुझे लगता है आप लोग समझ गए होंगे, अब कोई आपको बेवकूफ़ नहीं बना सकता है। सही कनेक्शन रखिए और पूरा इज्जत के साथ बिजली उपयोग करिए, अनिवार्य सेवा है। लेकिन हाँ, कोई भी अगर गलत करे तो उसको भी नहीं छोड़ना है।